दोस्तों, किसी की कॉल आती है तो Truecaller पे कॉलर आईडी शो नहीं होती है, यानी उनका नाम नहीं शो होता है कि कौन कॉल कर रहा है। तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करेंगे आप अपने Truecaller के अंदर, मैं सारा कुछ लाइव प्रोसेस इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। वीडियो काफ़ी शानदार होगी, पूरी वीडियो देखिएगा, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हेलो एंड welcome दोस्तों, आप देख रहे हैं Androidjunction यूट्यूब चैनल और मेरा नाम है रूपेश। दोस्तों आइए चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। लाइव स्क्रीन पर चलते हैं और फिर सीख लेते हैं ना दोस्तों कैसे कैसे क्या करना है।
दोस्तों कभी कभी Truecaller में जब कोई कॉल करता है तो उनका जब नाम ना दिखाई दे तो इस प्रॉब्लम को कैसे हम ठीक करेंगे, आइए आपको बताते हैं। Truecaller ऐप को सबसे पहले हम ओपन करेंगे, जैसा कि आप देख भी पा रहे होंगे। अब हम कॉर्नर पे थ्री डॉट है, यहाँ पे जैसे हम क्लिक करके और सेटिंग वाले आइकन पर जाते हैं तो यहाँ पे दो सेटिंग हमें करना होगा। क्या क्या है? पहला है कॉलर आईडी पे क्लिक करेंगे, ठीक है, और देख लेने लेंगे कि क्लासिक पॉपअप पे क्लिक होना चाहिए, ना कि फुल स्क्रीन पे, ठीक है। तो क्लासिक पॉपअप पे हमारा क्लिक है। अब ऊपर दो ऑप्शन दिया होगा, जैसा कि आ, सेट, यहाँ पे दो ऑप्शन है, इन दोनों को छोड़ दीजिएगा, ठीक है, बस बैक आ जाएगा, ऐसा बता रहे हैं। आपको यहाँ पर एक और ऑप्शन देखने को मिलेगा, कॉलर आईडी वाला हो गया है। अब यहाँ पे एक ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा कॉलिंग का। कॉलिंग पे क्लिक करिएगा। कॉलिंग पे क्लिक करने के बाद आपको नीचे आना है और यहाँ पर एक ऑप्शन होगा कॉल हिस्ट्री का, तो यह तीनों ऑप्शन चालू कर दीजिएगा, ठीक है। उसका नीचे आएगा आएगा यहाँ पर एक ऑप्शन होगा कॉल अलर्ट नोटिफिकेशन, इसको भी चालू कर दीजिएगा। इतना करने के बाद आपको बैक चले जाना है, ठीक है, और उसके बाद आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। आइए देखते हैं। तो यहाँ से मैं कॉल करता हूँ, देखिए प्रॉब्लम तो यहाँ से लगभग लगभग सॉल्व हो गई है। एक बार और दूसरे नंबर पे हम कॉल करके आपको दिखा देते हैं, देख सकते हैं। अगर फिर भी ना सॉल्व हो तो आपको क्या करना है, आपको अपने मोबाइल फ़ोन के सेटिंग में जाना है, ठीक है। तो आइए मोबाइल फ़ोन के सेटिंग में जाते हैं। सेटिंग में जाने के बाद आपके मोबाइल फ़ोन में कहीं ना कहीं ऐप्स का एक ऑप्शन होगा या फिर मैनेज ऐप्स का, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ऐप मैनेजमेंट पर जाना है। आपके मोबाइल फ़ोन की सभी की सभी एप्लीकेशन यहाँ पर शो हो जाएंगी। सर्च बार में हमें लिखना है Truecaller, T R U E जैसे लिखेंगे ट्रू तो Truecaller आ जाएगी। Truecaller पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद स्टोरेज का एक ऑप्शन होगा, इस पर क्लिक करिए। और मैं यह तो दोस्तों आपको क्लियर करना चाहूँगा कि यदि आप Truecaller की क्लियर डेटा कर देंगे तो कोई इससे प्रॉब्लम नहीं होती और आपकी प्रॉब्लम भी फिक्स हो जाएगी। तो आइए हम क्लियर डेटा करके, क्लियर ऑल डेटा करके ओके कर देते हैं और फिर हम Truecaller ऐप को ओपन करते हैं, ठीक है। तो दोबारा से हम Truecaller ऐप को यहाँ से ओपन कर देंगे और जैसे ओपन कर देंगे तो अपना कोई भी लैंग्वेज वगैरह लेके गेट स्टार्ट पे क्लिक करके और हम यहाँ से आ, इसे डिफ़ॉल्ट तो अभी नहीं बनाएंगे, बस कंटिन्यू करके परमिशन दे देंगे और अलाउ कर देंगे, ठीक है। अलाउ कर देंगे सारा परमिशन, ठीक। अब उसके बाद कुछ देर थोड़ा सा वेट करेंगे और उसके बाद मैं अपना मोबाइल नंबर डाल के वेरीफाई कर दूंगा और कंफर्म कर दूंगा यहाँ से और एग्री एंड कंटिन्यू कर दूंगा। मेरा वेरिफिकेशन सक्सेसफुल हो जाएगा और उसके बाद हमारा यहाँ पे अकाउंट बन जाएगा। यहाँ से हम कंटिन्यू विथ गूगल पे क्लिक करके किसी एक जीमेल को हम चूज कर लेंगे।
और हमारे सामने ऐसा ऑप्शन आ जाएगा और हमारा कहीं नंबर भी लॉस नहीं होगा, कुछ भी नहीं होगा, सारा कुछ मिल गया। और अब हम जब कॉल करेंगे किसी को तो हमारा यहाँ से ना सारा कुछ डिटेल्स शो हो जाएगा, जैसा कि मैं आपको दिखाना चाहूँगा। ठीक है, देखिए इस तरह से आने लगेगा, ठीक ना। तो जानकारी दोस्तों अच्छी लगी हो तो सपोर्ट करिएगा, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब दोस्तों। Bye bye.